सभी Ayurveda प्रेमियों को नमस्कार। YouTube पे बहुत सारे व्यूअर्स विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछते रहते हैं, लेकिन समझ समय की व्यवस्था के कारण सभी प्रश्नों के उत्तर मैं आपको तुरंत दे नहीं पाता हूं। उसी में से एक प्रश्न आज था, वह था कि Ayurveda में ओजवर्धक आहार किस प्रकार से लेना चाहिए, उसके संबंध में कुछ अगर मार्गदर्शन है तो वो बताएं। तो इसमें विशेषतः हमने जानने का प्रयास किया कि Ayurveda में सबसे पहले तो ये हमें पता होना चाहिए कि ओज है क्या। Ayurveda की दृष्टि से उसके ऊपर हम थोड़ा प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। तो वैदिक काल से या जो अपनी वेद साहित्य है उसमें भी हमें ओजस का वर्णन मिलता है, विभिन्न जो दो संदर्भ तीन संदर्भ मैंने आपके सामने रखी। ओज में विभिन्न प्रकार के पर्याय भी हमें दिखते हैं, जैसे प्राण बल, शक्ति, तेज, चमक, उत्साह, सामर्थ्य, वीर्य, कांति, जल, जोश, दीप्ति, प्रकाश। तो ये पर्याय जो है वह संस्कृत भाषा में उस विषय के बारे में हमें और कुछ जानकारी देता है या उसके बारे में हमारी ज्ञान जो है उसको बढ़ाता है। अब सबसे पहले तो ओज की उत्पत्ति किस प्रकार से होती है, चरक संहिता सूत्र स्थान के सत्रहवें अध्याय में इसका विवरण आता है कि ये ओजस जो है वह सबसे पहले शरीर में उत्पन्न होता है और उसका रंग जो है या कलर वह घी के समान होता है, उसके रस वह शहद के समान होती है और उसका जो स्मेल है, गंध जो है वो लाजा गंधी है, जिसे हम अंग्रेजी में फ्राइड पैडी कहते हैं उसको। तो ये सबसे पहले उत्पन्न होता है, ऐसा चरकाचार्य हमें बताते हैं। सुश्रुत जी के अनुसार जो सुश्रुत संहिता के लेखक है या हम जिसे जिन्हें सुश्रुताचार्य पायोनियर ऑफ सर्जरी कहते हैं, वह सभी धातुओं का यानी रस से लेके शुक्र तक, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, इन सभी सात धातुओं के तेज स्वरूप में उसको बताते हैं। यही अष्टांग हृदयकार उसको दोहराते हैं, ओजस्सु तेजो धातु नाम शुक्रांता नाम परम सुरतम इत्यादि। ओज का स्वरूप, उसके अगर हम नेचर को जाने तो वह कैसे है, शीत है, सोमात्मक है, स्निग्ध है, और उसका वर्ण शुक्ल है, शीत स्वभाव वाला है, स्थिर है, जिसे अंग्रेजी में हम स्टेबल कहते हैं, सरम यानी वो पतला है। उसका स्वरूप जो बताते बताया है विविक्त यानी प्योर, मृदु, मृत्स्न, तो मृदु का अर्थ सॉफ्ट ऐसा लेंगे हम, और डेलिकेट ये मृत्स्न से लेंगे। यानी यह बहुत ऐसा शरीर में एक पदार्थ है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है सामान्य भाषा में कहे तो, और वह प्राणायतन कहा है, यानी it is the seat for life force, यानी ओज की अगर हानि होती है तो जीवित को भी हमें नुकसान पहुंच सकता है, इट्स अ लाइफ थ्रेटनिंग। अब ये अष्टांग संग्रहकार जैसे मैंने अभी बताया, वाग्भटाचार्य जी बताते हैं यत् सर्वधातूनाम ओजस तत्परम उच्यते, तो ये सर्व धातुओं का रस से लेके शुक्र तक इनका ये इनमें श्रेष्ठ है वगैरह। अब ओज का स्थान जो है वह विशेषतः हृदय बताया है, लेकिन ये सर्व शरीर व्याप्त भी होता है, तो इसीलिए इसको महत यानी ग्रेट और अर्थ यानी सर्विंग ऑल पर्पसेस, इस प्रकार से महतार्थ, महत अर्थ, इस प्रकार से चिकित्सक ही तस्मात् उक्तम, यानी Ayurveda चिकित्सक इसको क्या कहते हैं, महद अर्थ वाला कहते हैं। अब ये कुछ और उसके रेफरेंसेस है, वह किस प्रकार से उसका स्वरूप है इसको भी वर्णन करता है। जैसे सूत्र स्थान के तीसवें अध्याय में चरकाचार्य ओजो वह शरीरे अस्मिन, इस प्रकार से शरीर में अगर ओज किधर है उसका विशेष स्थान हृदय है, और वह हृदय के माध्यम से जो दशधमनियां होती है उसी से संपूर्ण शरीर में रक्त के द्वारा प्रभावित या प्रवाहित यह ओज होता है। प्राणायतन चरकाचार्य इसको कहते हैं और वो दश प्राणायतन बताते हैं, उसमें ओज को भी उन्होंने कहा है। अब इसको जीवित के समान उपमा दी है या देह स्थिति को बरकरार रखने के लिए, लाइफ को मेंटेन करने के लिए भी ओज रिस्पॉन्सिबल है, ओज आवश्यक है। अब इसकी जो फिजियोलॉजिकल विभिन्न प्रकार के स्ट्रक्चर्स है Ayurveda के गुणों को देखते हुए या Ayurveda के ग्रंथकार जो बताते हैं उनको अगर हम कंपेयर करें तो आपके सामने इस स्लाइड में टेबल है। जैसे गुरु गुण से हम प्लाज्मा प्रोटीन्स ले सकते हैं, शीत गुण से हम liquid present in the plasma इस प्रकार से ले सकते हैं। तो ये विवेचन के लिए, स्टडी के लिए आपके सामने रखा है। जो मूल प्रश्न है कि ओजोवर्धक आहार कौन सा होना चाहिए, उसका यहाँ पे हमें कुछ उसके स्वरूप में, गाइडलाइन के स्वरूप में इसको हम ले सकते हैं।
अब ओज के गुण ग्रंथकार बताते हैं गुरु शीतम मृदु लक्षणम वगैरह, यानी इसके जो लक्षण नहीं कह, सॉरी गुणधर्म कहेंगे हम, तो वह है heavy, cold, soft, smooth, viscous, sweet, stable, clear, slimy and anxious. तो ये दस गुण बताए हैं ओज। ओज और विष के गुण एग्जैक्टली अपोजिट होते हैं, उसमें हम अब नहीं चाहेंगे। ओज के कर्म यानी ओज शरीर में क्या करता है, तो ये शरीर में विशेषतः मांस धातु वर्धक है। शरीर में जो भी हमारी सूक्ष्म एवं स्थूल हलचल होती है या क्रियाएं होती है वह नियमित करने के लिए ये कार्य करता है। देन हमारा स्वर, हमारी आवाज जो है उसका वो टेक्सचर, कॉम्प्लेक्शन, इसमें क्लैरिटी लाता है, यानी वह स्वर वर्ण प्रसाद ऐसे कहा है, यानी स्वर प्रसाद और वर्ण प्रसाद, यानी शरीर का भी जो हमारी आभा है जिसे हम कलर या स्किन टेक्सचर कहते हैं, उसको वह मेंटेन करता है। और सबसे बड़ी बात कि यह शरीर के जो भी हमारे बाह्य एवं आभ्यंतर ये विविध अवयव है, ऑर्गन्स है, इंटरनल और एक्सटर्नल ऑर्गन्स, इनका सामान्य क्रिया करने के लिए यह आवश्यक होता है या ये क्रियाएं ये करवाता है, ऐसा भी हम कह सकते हैं। शरीर में उसका प्रमाण जो बताते हैं वह अर्धांजलि बताया है, यानी उसका क्वांटिटी कितना होता है। यह Ayurveda के अपने शरीर में, Ayurveda को ग्रंथ में बताया हुआ चीजें मैं बता रहा हूं आपको। अब आता है कि ओज का पोषण जो होता है वो किससे होता है, तो सभी धातुओं का सार रूप में उसको कहा है, इसीलिए इसेंस ऑफ फूड या आहार रस हम इसको कहेंगे, और रस से लेके शुक्र तक ये बनता है। अब रस रक्त आदि धातुओं का जिससे पोषण होता है, यानी आहार से आहार रस बनता है और आहार रस से ही रसादि धातु और ओज यह सब बनता है। कुछ कुछ आचार्य तो इसको अष्टम धातु भी कहते हैं, कुछ उपधातु कहते हैं, और कुछ जो है वो सभी धातुओं का सार कहते हैं। अब ओज जो शरीर में है वह जब हम माता के गर्भ में होते हैं तो आठवें महीने में ये अनस्टेबल होता है, स्थिर नहीं होता है। और ओज माता के शरीर से गर्भ के शरीर में और गर्भ के शरीर से माता के शरीर में ये प्रवाहित होता रहता है। इसीलिए जब वो माता के शरीर में होगा तब माता प्रसन्न होती है। ये गर्भावस्था की बात कह रहा हूं मैं। जब आठवां महीना चल रहा होता है तो अस्थिरी भवती ओजाहा, ऐसे Ayurveda के ग्रंथकार कहते हैं। तो इसका मतलब यह है कि वो माता के शरीर में जब ओज रहेगा तो माता आनंदित रहती है, और जब वो गर्भ में रहेगा तो माता म्लान रहती है या माता उदास रहती है, हम कह सकते हैं, थकी हुई इसे महसूस करती है, और गर्भ जो है वह गर्भ आनंदित रहता है।
अब इस स्थिति में Ayurveda में मार्गदर्शन मिलता है कि अगर आठवें महीने में डिलीवरी होती है, प्रसव होता है, और उस वक्त अगर माता में ओज ना हो और उस बच्चे में हो या फीटस में हो, तो बच्चा प्रसूत होता है जीवित और माता के जीवित को नुकसान हो सकता है। वैसे वर्षा अगर वह माता के शरीर में ओज है तो माता जो है वह जीवित या उसके जीवित को नुकसान नहीं होगा, लेकिन जो प्रसूत होने वाला बच्चा है उसको नुकसान हो सकता है या जीवित उसका जो है वह संकट में आ सकता है। तो इसीलिए मार्गदर्शन करते हुए जो मासानुमासिक गर्भवृद्धि ग्रंथकार बताते हैं, तो उस वक्त यह आठवें महीने की प्रसूत स्थिति जो है वह बहुत ही नुकसानदायक या हानिकारक होती है, इसे बताया। और इसीलिए आठवें महीने में प्रसूति ना हो, इसकी ज्यादा से ज्यादा हमने खबरदारी लेनी चाहिए और उस प्रकार से उपाय जो है वो करने चाहिए। अब विभिन्न ओजो विकृतियां भी बताई है, जैसे ओज कम होना और बढ़ना, ये धातुओं के बारे में कहा है, रस धातु वृद्धि और रस धातु क्षय, ये ऐसे दो ही हर एक धातु की विकृतियां बताई है। लेकिन ओज के बारे में ओजो विस्रंस, ओजो व्यापत और ओजो क्षय, इस तीन प्रकार की विकृतियां बताई है। वे जो ओज विस्रंस के लक्षण, उसके बाद ओज व्यापत के लक्षण और ओज क्षय के कारण एवं लक्षण बताए। तो मैं ओज क्षय के कारण थोड़ा इस पे प्रकाश डालना चाहता हूं, क्योंकि क्षय होने वाले कारणों को टालना या उनको अवॉइड करना यह भी ओजवर्धक भी है। इसीलिए अभिघात यानी किसी भी प्रकार का आघात शरीर पे होना, देन हम कह सकते क्षय यानी क्षय को राजयक्ष्मा या डीजनरेशन भी हम कह सकते हैं, जैसे ट्यूबरकुलोसिस जैसा व्याधि। देन बाद में आता है कि वह जो है वयो के अवस्था अनुसार वह जो है वृद्धावस्था में ओज कम होते जाता है। इसके सिवा कुछ मानस भाव है, जैसे चिंता, क्रोध, कोप, शोक यानी चिंता, फटीग, हंगर, ये भी कुछ चीजें हैं, यानी क्षुधा, ये कुछ चीजें जो है वह ओज क्षय के कारण होते हैं। और इसलिए इनको अवॉइड करना, जैसे मानस भाव जो बताया है विशेषतः कोप, शोक, क्रोध वगैरह, इनको हमने या भूख लगने के बाद तुरंत आहार लेना चाहिए, इन चीजों को तो हम आसानी से कर सकते हैं। इसीलिए केवल ओजवर्धक आहार का क्या लेना चाहिए ये केवल पर्याप्त नहीं है आहार लेना, तो इन ओज क्षय के कारणों को टालना ये हमारे लिए अपथ्य है, ये भी हमने जानना चाहिए।
अब ओज क्षय के लक्षण है, उसके बाद में उसको विवरण हम बाद में करते हैं। अब ये आप आपके सामने एक स्लाइड है, देखिए, इसको कहते हैं किर्लियन फोटोग्राफी। किर्लियन और उनकी वाइफ थी जिन्होंने ये मॉड्यूल जो है, ये पद्धति विकसित की, और इससे विशेषता एक विशिष्ट पद्धति का मनुष्य का फोटोग्राफ लिया जाता है। तो आपके सामने देखिए, ये पहला फोटोग्राफ आप देख सकते हो, मैं बताता हूं आपको। ये पहला फोटोग्राफ जो है ये केवल और केवल आ, बीच वाला पहले सुनते, ये हेल्दी व्यक्ति का है। ये आपके सामने जिसको मैं चिन्हित कर रहा हूं, ये हेल्दी व्यक्ति का फोटोग्राफ है। इसको आप देख सकते हैं कि ये येलो कलर में, रेड कलर में और ब्लू कलर में ऑरा है, और बहुत अच्छा ऑरा इसका है क्योंकि ये स्वस्थ व्यक्ति है। ये दो उदाहरण जो है, यानी लेफ्ट साइड वाला और ये राइट साइड वाला, ये दोनों ही अस्वस्थ या व्याधि युक्त व्यक्ति के ऑरा है। ये ऑरा इसलिए मैं समझा रहा हूं आपको कि इसको हम कंपेयर कर सकते हैं ओज के साथ, यानी ओज क्षय अगर है तो इस प्रकार की उस किर्लियन फोटोग्राफी में उसकी विकृतियां दिखे। आजकल एविडेंस बेस हर कोई चीज होनी चाहिए हम कहते हैं, और इसीलिए ये एक प्रकार का गैस डिस्चार्ज विजुअलाइजेशन है जो शरीर की क्षमता को या शरीर में जो स्थिति है उसको प्रदर्शित करता है। तो ओज विस्रंस, ओज व्यापद और ओजक्षय ये हम आसानी से इस ऑरा से जानते हैं। मैं ये नहीं कहना चाहता कि किर्लियन फोटोग्राफी से हमने ओज का निदान करना चाहिए, लेकिन इन विभिन्न जो पद्धतियां हैं मापन पद्धति पद्धति की, वो आपके सामने मैंने रखी। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अब देखिए ओजक्षय की चिकित्सा। ओके, अब ओजक्षय की चिकित्सा भी जो है वह बहुत ही सिंपल बताई है टेक्निक स्वरूप में, क्योंकि Ayurveda में जो Ayurveda समझता है कि क्रिया विशेष ही अविरुद्ध ही बलम आप्याये इतरम तु मूढ़ संज्ञम वर्जय, यानी क्रिया विशेष यानी चिकित्सा विशेष इसमें क्या कहना चाहिए, तो जो अविरुद्ध है वह चीजें हमने करनी चाहिए, यानी ओजों के गुण के समान पदार्थों का सेवन, आहार पदार्थों का, और ये गुण कम ना हो ऐसा विहार, यानी हमारी खान पान की पद्धति या वर्तन की पद्धति, आहार और विहार इसको हम कहेंगे। ठीक है, अब ये व्याधि क्षमत्व की चर्चा आज हम नहीं करेंगे। इम्यूनिटी को भी बहुत सारे आचार्यों ने और विद्वानों ने ओज के साथ जोड़ा है, और इम्यूनिटी या व्याधि क्षमत्व जिसे कहते हैं, चक्रपाणि दत्त जी जो चरक संहिता के टीकाकार है, इन्होंने बहुत अच्छा इसके ऊपर प्रकाश डाला है, और वह व्याधि क्षमत्व यानी इम्यूनिटी को ही ओज के साथ बताते हैं।
ये इम्यूनिटी तीन प्रकार की होती है, वो त्रिविध होती है, बलज, सहज और कालज, यानी त्रिविधम बलम, सॉरी, सहज, कालज और युक्तिकृत। तो त्रिविध प्रकार का बल यानी ये इम्यूनिटी होती है, वो इनेट, एक्वायर्ड और आर्टिफिशियल, यानी सहज यानी जो हमें जन्म से प्राप्त होती है, कालज यानी काल के अनुसार, जैसे तारुण्यावस्था में इम्यूनिटी अच्छी होती है, वृद्धावस्था में कम होती है, इसको हम कालज कहेंगे फॉर एग्जाम्पल। और युक्तिकृत यानी जो हम अब बात कर रहे हैं वह युक्तिकृत की कर रहे हैं कि क्या खान पान लेना चाहिए, क्या हमने वर्तन में, हमारे विहार में क्या सुधार करना चाहिए जिससे हमारी ओज बढ़ेगा और उससे हमारी व्याधि क्षमत्व बढ़ेगा यानी इम्यूनिटी बढ़ेगी। ठीक है, तो इम्यूनिटी के कौन कौन से फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं, आसान शब्दों में बताने का इस स्लाइड में प्रयास किया है। Place of birth, time of birth, favourable weather, genetic qualities यानी माता पिता के हमारे जो शहत्व है वही हमें प्राप्त होगा माता पिता से वगैरह। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, exercise and cheerful attitude. So mindfulness attitude जिसकी आज बार बार चर्चा की जाती है, दैट इज इंपॉर्टेंट, और नियमित व्यायाम। अब ओजोवर्धक आहार के, ओज बढ़ाने वाले आहार के कुछ रेफरेंसेस यहाँ पे दिए। तो Ayurveda में गुणानुसार उसका वर्णन किया है, क्योंकि संहिता जो है वो ईसा पूर्व 1000 से 1500 साल पहले निर्माण, जैसे चरक संहिता का कहे तो अग्निवेश तंत्र नाम उसका था, 1500 साल पूर्व। तो उसमें उस वक्त के आहारीय पदार्थ के उदाहरण देने से ग्रंथकारों ने यह समझा कि गुणधर्मात्मक वर्णन ज्यादा करें, इसलिए जीवनीय औषध क्षीर रसाद्यास तत्र भेषजम इस प्रकार से बताया। यानी हृदय यानी हृदय को जो अच्छा लगता है वह पदार्थ ओजोवर्धक है, और विशेषतः मधुर गुणात्मक, स्निग्ध गुणात्मक, शीत गुणात्मक, जो लघु यानी पचने में हल्का है उसको हमने सेवन करना चाहिए। ये काश्यप संहिता में सूत्र आता है। और अष्टांग हृदयकार वाग्भट बताते हैं कि जीवनीय औषध, जीवनीय एक वनस्पतियों का समूह है, उसको कुछ वनस्पतियां हम उसको देखेंगे, उनका सेवन हमने करना चाहिए। और विशेषतः क्षीर, क्षीर यानी दूध, और Ayurveda में जहां भी दूध और केवल घी शब्द आता है, इनसे हमने केवल अर्थ लेना है, दूध और घी कोई नहीं, और वह गाय का ही दूध और गाय का ही घी सब हमने अर्थ लेना चाहिए। और रसाद्यास तत्र यानी इन पदार्थों का हमने सेवन करना चाहिए। अब यहाँ पे बहुत ही आसान शब्दों में बताने का आपके सामने प्रयास किया है। किन किन खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए जो इन गुण वाले होते हैं, कुछ उदाहरण हमने सामने रखे हैं, जैसे खजूर है, बादाम है, गाय का घी, केसर, गाय का दूध और वो भी फ्रेश, शहद है अच्छा वाला, साबुत अनाज यानी वो पॉलिश जो धान्य है इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और विशेषतः अगर हम कमजोरी और दुर्बल थकान ये महसूस करते हैं तो कुछ आसान शब्दों में हम कह सकते हैं कि ये हमारे ओज को क्षय का कुछ लक्षण है और इन पदार्थों का हमने सेवन करना चाहिए। किन पदार्थों को हमने अवॉइड करना चाहिए उसके लिस्ट यहाँ पे दिए हैं। अत्यधिक रूक्ष पदार्थ जो है, सूखे हुए हैं, जैसे हम कह सकते हैं जिसको तीन चार दिन पुराना भी ब्रेड कभी कभी खाया जाता है वो फ्रिज में से निकालते हुए, कच्चे यानी मानवीय जो पाचकाग्नि है, जाठराग्नि है, वो कच्चा धान्य खाने के लिए नहीं है। इसीलिए सब्जी हो या कोई भी अन्य पदार्थ हो वह अधपका या कच्चा नहीं खाना चाहिए। हम हवा डिब्बा यानी प्री कुक फूड जिसे डिब्बा बंद आहार कहते हैं उसको भी नहीं खाना चाहिए। इनसे हमको हमारा ओज जो है वो कम होता है। जैसे अल्कोहल है, कुछ उत्तेजक पेय है, रिफाइंड आटा, रिफाइंड चीनी, इन सभी पदार्थों को टालना चाहिए। इन पदार्थों को टालना, इसको भी हम ओजवर्धन कहना ही कहते हैं, क्योंकि इनको खाने से ओज कम होगा। इसके सिवाय Ayurveda में जिसे रसायन चिकित्सा कहते हैं, वह जो डिफरेंट फॉर्म्स या डिफरेंट फॉर्मूले बताए हर्बल टॉनिक्स के, जैसे च्यवनप्राश भी उनमें से एक है। और मैंने बताया ना जीवनीय औषधियां, उसमें से कुछ अश्वगंधा, शतावरी वगैरह, इन सभी का इस्तेमाल हम कर सकते हैं ओजवर्धक आहार के तौर पे। अब आपके सामने ये कुछ और बातें रखी है जिसमें कुछ और वनस्पतियां हैं, जैसे गुड़ुची है, आंवला है, गोक्षुर है, पिप्पली है, बला नामक वनस्पति है, टिनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया, इसको हम कहेंगे गुड़ुची को। और ये और भी इसमें जोड़ा जा सकता है, कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने रखे हैं। आ, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, महत्वपूर्ण स्थिति, हमने ज्यादा से ज्यादा हमारे जाठराग्नि के अनुसार आहार का सेवन करना चाहिए। जितनी भूख है उतना ही खाना चाहिए, भूख लगे तब खाना चाहिए। और नरिशियस यानी जिससे हमारा न्यूट्रिशन, हमारी शरीर की आवश्यकता है उसकी पूर्ति हो सके, इतना आहार हमने लेना चाहिए जिसमें पोषक तत्व ज्यादा है।
ओज जो है वह शरीर में हम जिस आहार का सेवन करते हैं उसका ही एक सिंपल भाषा में कहे तो बाय प्रोडक्ट है। केवल आहार के ऊपर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है, हमने विहार के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए, यानी हमारे वर्तन किस प्रकार से बिहेवियर हम करते हैं, बिहेवियरल रिजीम हमारा कैसा है। जैसे बैलेंस स्लीप आवश्यकता है, स्ट्रेस शरीर के ऊपर मन के ऊपर तनाव कम से कम हो, इस प्रकार का मेडिटेशन इत्यादि उपचार भी हमने प्रैक्टिस में डेली हमारे करना चाहिए। नियमित व्यायाम जो हमारा शरीर सह सके उतना करना चाहिए। जैसा मैंने अभी बताया, योगाभ्यास हो, साधना हो, वह हमने करनी चाहिए। अभ्यंग जो दिनचर्या में बताया है वो करने का ज्यादा से ज्यादा बार प्रयास करना चाहिए। जितना हो सके उतना सेक्सुअल एक्टिविटीज एक्सेस हमारे शरीर के क्षमता के बाहर नहीं करनी चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जिसे माइंडफुलनेस भी कहते हैं आज की भाषा में, वह है promote positivity in your life. हम हमेशा सकारात्मक हम जो है वो अपने आप को रखें, जिससे हमारी सकारात्मकता बढ़ेगी और जो भी हम शरीर में लेंगे, जिस भी आहारीय पदार्थ का सेवन करेंगे, उससे रसादी धातु अच्छे बनेंगे और उससे ओज भी अच्छा बनेगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। फिर अगली हमारे लेक्चर में मिलते हैं। Thank you very much for joining.